हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए व्लॉग के अंदर और मैं हूं आपका दोस्त रोज खुर्रम व्लॉगर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल खुर्रम व्लॉगर। दोस्तों, आज के व्लॉग में आपको मैं दिखाने जा रहा हूं, अगर आपकी फ़्लाइट Terminal2 airport से है दिल्ली के अंदर तो आप कैसे वहां से ट्रैवल कर सकते हैं। आपको वहां का चेक इन एरिया, सिक्योरिटी और बोर्डिंग गेट एरिया सारा टूर मैं आपको कराने वाला हूं Terminal2 का। और प्लस मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर आपकी फ़्लाइट Terminal2 से है तो यहाँ से सिर्फ तीन एयरलाइन डोमेस्टिक फ़्लाइटें जाती हैं। पहली एयरलाइन है आपकी गो फर्स्ट, जिसके ऑपरेशन काफ़ी कम हो गए हैं। दूसरी एयरलाइन है आपका अकासा एयर और तीसरी है इंडिगो एयरलाइन। ये तीन एयरलाइन इस एयरपोर्ट से चलती हैं। तो दोस्तों, चैनल पर अगर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कोई भी डाउट हो तो आप प्लीज़ कमेंट जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि लोग Terminal2 से ईजिली ट्रैवल करके अपने डेस्टिनेशन पहुंच जाएं। तो दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो बिना कोई वक्त ख़राब किए। अभी मैं Terminal2 के दोस्तों डिपार्चर, और यहाँ से आप देख सकते हैं, अगर आप देख पाएंगे गेट नंबर वन से लेके फोर तक गेट है इस एयरपोर्ट के अंदर, इस टर्मिनल के अंदर एंट्री करने के लिए, जहाँ से आपको डोमेस्टिक फ़्लाइट के लिए आपका photo ID, Aadhaar card, PAN card, driving licence और आपका बोर्डिंग पास अगर आपने वेब चेक इन किया है तो, अदरवाइज़ आप अपना टिकट दिखाकर इस गेट के अंदर से जाके और एंट्री पा जाएंगे टर्मिनल के अंदर। जब आप टर्मिनल के अंदर आते हैं तो दोस्तों आपको थोड़ा कन्फ्यूज़न होता है कि आपको चेक इन करने के लिए कहाँ पर जाना है। तो दोस्तों आप किसी भी से भी मालूम कर सकते हैं जो एयरपोर्ट के स्टाफ हैं कि आपका चेक इन काउंटर कहाँ पर ओपन है, किस रो के अंदर है। तो दोस्तों साइड में आप देख सकते हैं अल्फ़ाबेट सी डी करके लिखा हुआ है। इस एयरपोर्ट के अंदर A B C D E E तक सारे रो बने हुए हैं। तो दोस्तों हमें जाना था ई काउंटर के ऊपर, जहां पर इंडिगो का चेक इन चल रहा था और हमें बैगेज चेक इन कराने के लिए ई रो पर जाना था। तो आप सामने देख सकते हैं, आप काफ़ी सारी फीड्स आपको दिख जाएंगी जो स्क्रीन है आपको ब्लू कलर की। तो दोस्तों यहाँ पर चल रहा था इंडिगो का चेक इन। तो यहाँ से हमने क्यू ज्वाइन की और क्यू ज्वाइन करने के बाद आप अपना फ़ोटो आईडी दिखाकर, टिकट दिखाकर अपना बैगेज काउंटर पर जाकर हमने चेक इन करा दिया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी रश रहता है, तो आप एयरपोर्ट पर जितना जल्दी आ जाएंगे उतना आपके लिए बेहतर रहेगा। किसी भी एयरलाइन का जो चेक इन काउंटर चार से पाँच घंटे पहले खुल जाता है डिपार्चर टाइम से, तो आप जितना जल्दी आ जाएंगे आपका चेक इन, बैगेज वगैरह सब इजीली हो जाएगा। और दोस्तों अगर आपके पास सिर्फ हैंड बैग है और आप वेब चेक इन कर चुके हैं, बोर्डिंग पास आपके पास है, तो आप सीधा सिक्योरिटी में जा सकते हैं। तो हमारे पास बैग था, हमने बैग चेक इन करा दिया। उसके बाद दोस्तों हमें ये बोर्डिंग पास मिल गया। अब बोर्डिंग पास के ऊपर बहुत सारी चीज़ें मेंशन होती है जो पैसेंजर नहीं पढ़ता है। तो मैं आप रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अपना बोर्डिंग पास जो है बहुत ध्यान से पढ़ें। आपका नाम सही से मेंशन है, फ़्लाइट नंबर, आपका गेट नंबर, आपका बोर्डिंग कब शुरू हो रहा है और कितने बजे बोर्डिंग गेट क्लोज होगा, ये सारी चीज़ें जानना आपको बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों ये बोर्डिंग कार्ड हमें मिल गया, अब हम जाएंगे सिक्योरिटी की तरफ। सिक्योरिटी में भी सारे दिशा निर्देश लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं सारे दिशा निर्देश दिए हुए हैं। तो दोस्तों ये सिक्योरिटी का एरिया है Terminal2 का। अगर आप देखेंगे यहाँ पे स्क्रीन में हमें जाना था बेंगलोर, तो यहाँ पर सारी फ्लाइट की डिटेल्स चलती रहती है, बट बोर्डिंग कार्ड पे भी आपका गेट मेंशन है। तो दोस्तों यहाँ से हमने सिक्योरिटी ज्वाइन किया। ज्वाइन करने के बाद आपके सारे हैंडबैग और आपका सारा फ्रिस्किंग हुआ। फ्रिस्किंग करने के बाद हम इस एरिया में आ जाते हैं। यहाँ से आने के बाद दोस्तों अब हमें जाना है बोर्डिंग गेट की तरफ। तो यहाँ पर भी सारी चीज़ें मेंशन की हुई है, आप देख सकते हैं ऊपर साइन बोर्ड बने हुए हैं, ऑल गेट्स के लिए राइट हैंड साइड पे साइन है। तो यहाँ से दोस्तों हम जाएंगे राइट हैंड साइड की तरफ। अंदर मैं दिखाता हूँ कि Terminal2 के अंदर सिक्योरिटी करने के बाद क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। तो हम लेके चलते हैं अब आपको बोर्डिंग गेट की तरफ। तो दोस्तों आप जैसे ही सिक्योरिटी करते हैं आप इस एरिया में आ जाते हैं। अब आप सामने ही देख पाएंगे यहाँ पे काफ़ी सारा बड़ा सिटिंग एरिया बना हुआ है और प्लस आप ये स्टेयर्स देखेंगे राइट हैंड साइड पे जो ऊपर की तरफ जाती हैं। ये देखिए यहाँ पर काफ़ी लोग बैठे हुए हैं जो अपनी फ़्लाइट का वेट कर रहे हैं। प्लस यहाँ पे बहुत सारी रिटेल की आउटलेट है, खाने पीने की चीज़ें आप अगर परचेज़ करना चाहें। और ऊपर स्टेयर्स अगर आप जाएंगे तो वहाँ काफ़ी बड़ा फूड कोर्ट और एनकाम का लाउंज है। अगर आपके क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड लाउंज एक्सेस है तो आपको सिर्फ अपने क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से सिर्फ दो रुपये आपको देना होगा और आपको लाउंज के अंदर एंट्री मिल जाएगी। अदरवाइज़ आपको जो भी चार्जेस रहेंगे लाउंज के वो पे करने पड़ेंगे। दोस्तों अब जा रहे हैं हम गेट की तरफ, आप देख सकते हैं twenty two thirty five gates सब अंदर हैं और काफ़ी बड़ा रिटेल एरिया प्लस खाने पीने के बहुत सारे आउटलेट हैं। तो यहाँ से अगर आपके पास टाइम है आप शॉपिंग भी कर सकते हैं। प्लस अगर आपको लगता है कुछ खाने पीने की चीज़ आपको टेक अवे करनी है तो आप फ्लाइट के अंदर लेके जा सकते हैं यहाँ से पैक करा के। आप दोबारा देख सकते हैं यहाँ पे दोबारा से सारे दिशा निर्देश दिए हुए हैं, सारे साइन बोर्ड बने हुए हैं येलो कलर में आप देख पाएंगे। तो हमें जाना था गेट नंबर थर्टी फोर की तरफ। यहाँ पर इंफॉर्मेशन डेस्क भी है, आप ये देख सकते हैं आई बटन पर। यहाँ पे आके आप कोई भी इंक्वायरी कर सकते हैं लाउंज के बारे में या गेट्स के बारे में। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं यहाँ पर, अ, वॉशरूम वगैरह सब चीज़ अवेलेबल है। और हमारा गेट नंबर था थर्टी फोर, हम थर्टी फोर गेट नंबर पे आ गए हैं। काफ़ी बड़ा वेटिंग एरिया है और अब हम यहाँ पर फ्लाइट के बोर्ड होने का वेट कर रहे हैं। काफ़ी सारे पैसेंजर थे यहाँ पर और अभी फ़्लाइट में टाइम था। तो दोस्तों अब मैं आपको थोड़ा सा टूर करा देता हूँ यहाँ के लाउंज का। तो दोस्तों ये लाउंज जो था स्टेयर से ऊपर जाके आप देख सकते हैं काफ़ी भीड़ लगी हुई है यहाँ पर भी। और ये यहाँ का Terminal2 का फूड कोर्ट एरिया है। यहाँ पर भी आपको के एफ सी और काफ़ी अच्छी अच्छी ब्रांड के आउटलेट मिल जाने वाले हैं। तो अगर आपके पास टाइम है तो इन चीज़ों का आप मज़ा ले सकते हैं। और दोस्तों मैं तो कहूँगा कि आप टाइम निकाल के एयरपोर्ट पर आएँ और एयरपोर्ट की चीज़ों को एक्सप्लोर करें, क्योंकि दोस्तों जो आप टिकट बनाते हैं उसके अंदर आपका सारा ही टैक्सेस लगता है। तो दोस्तों आप इन चीज़ों का फ़ायदा उठाएं। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि बैंगलोर पहुंचने के बाद क्या-क्या मैंने किया। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब।